Hello everyone, welcome to study I Q. Study I Q के इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा इंपॉर्टेंट Obituaries। Obituaries का मतलब क्या होता है? श्रद्धांजलि। बहुत सारे इंपॉर्टेंट लोग हैं जिनकी डेथ हो चुकी है पिछले छः महीनों में। इनकी संख्या हज़ार से ज़्यादा होगी। ऑब्वियसली इतना बड़ा कंट्री है, 140 करोड़ लोग हैं और जो इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं वो कम नहीं हैं भारत में, तो बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने सिर्फ जो इम्पोर्टेंट हैं आपके लिए वो इसमें लिए हैं वीडियो में, तो जिनके आने के चांसेस मेरी नज़रों में सबसे ज़्यादा हैं मेरे अनुभव के आधार पर मैंने इनको सिलेक्ट किया है, ध्यान रखिए। तो आइए शुरू करते हैं। एक बात और, ये जितने भी कंपाइलेशन वीडियो हैं ना, सारे 20 जून तक हैं, तो मैंने इनमें 20 जून तक के लेटेस्ट एकदम जो हैं कंपाइलेशन कवर किए हैं। तो इंपॉर्टेंट ओबिचुअरी स्टार्ट करते हैं। शिरोमणि अकाली दल एक पार्टी है, पंजाब की पॉलिटिकल पार्टी है, तो उसके नेता थे बहुत बड़े और 5 बार पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल की डेथ हो गई और इन्हें पद्म विभूषण मिला था 2015 में। पद्म विभूषण भारत रत्न के बाद भारत का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, यानी कि आफ्टर भारत रत्न सबसे बड़ा अवार्ड है पद्म विभूषण। तो इसमें याद रखने वाली चीज़ क्या है, एक तो ये पंजाब के मुख्यमंत्री थे 5 बार, ये याद रखने वाली है, और इनकी पार्टी का नाम था शिरोमणि अकाली दल। एक बॉक्सर थे भारत के बहुत बड़े, कौर सिंह, पंजाब से थे। इन्हें पद्मश्री, अर्जुन पुरस्कार सब मिले हुए थे। और इनकी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह थी कि मोहम्मद अली, मोहम्मद अली दुनिया के सबसे फेमस बॉक्सर थे, अमेरिका के थे। जब ये इंडिया आए थे तो नई दिल्ली में इन्होंने इनके साथ मैच खेला था। तो कौर सिंह ने अमेरिका के बॉक्सर मोहम्मद अली के साथ मैच खेला था, इनकी डेथ हो गई। अजीज़ मुशब्बर अहमदी, ये सुपर इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भारत के चीफ जस्टिस थे। ये कौन से चीफ जस्टिस थे? भारत के ट्वेंटी सिक्स्थ चीफ जस्टिस थे। ये नंबर भी आपको याद रखना है। गुजरात से थे ये, और ये तीसरे मुस्लिम चीफ जस्टिस थे भारत के आफ्टर मोहम्मद हिदायतुल्ला और मिर्ज़ा हमीदुल्ला बेग। दो केसेस हैं बहुत इंपॉर्टेंट इनसे रिलेटेड। एक तो है S R Bommai versus Union of India. S R Bommai कौन थे? आपने कर्नाटक के मुख्यमंत्री सुने होंगे बसवराज बोम्मई, जो अभी तो अभी तो सिद्धरमैया आ गए हैं, इनसे पहले बसवराज बोम्मई थे, तो उनके पिता थे एस आर बोम्मई। तो इस केस में क्या डिसाइड हुआ था, जो 356 लगता है, यानी कि राष्ट्रपति शासन या स्टेट इमरजेंसी, उसको लेकर प्रोविजन डिसाइड हुए थे S R Bommai versus Union of India. और एक था सेकंड जजेस केस, जिस जहां से कॉलेजियम सिस्टम आया जुडिशियल अपॉइंटमेंट के लिए। तो ये दो केसेस में ये बेंच पे थे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अजीज मुशब्बर अहमदी। कनक रेले, कनक रेले एक मोहिनी अट्टम की डांसर थी। तो इसमें आपको यह भी याद रखना है कि इनका हुनर किस चीज़ में था। इनका जो हुनर था मोहिनी अट्टम में था। और मोहिनी अट्टम जो है ये केरल का डांस है। केरल के दो डांस बहुत फेमस हैं, एक तो मोहिनी अट्टम और एक कथकली।
कथकली। तो डॉक्टर कनक रेले की डेथ हो गई। फिर भारत के दो पूर्व गवर्नर हैं जिनकी डेथ हो गई। एक तो ओम प्रकाश कोहली, ये गुजरात के गवर्नर थे 2014 से 2019 तक, और दूसरे केसरी नाथ त्रिपाठी, ये बंगाल के गवर्नर थे लंबे समय तक, लेकिन छोटे छोटे टाइम में ये बिहार, मेघालय और मिजोरम के गवर्नर भी थे। यानी दीर्घकालिक बंगाल के, बंगाल में काफ़ी लंबे समय तक थे, लेकिन अल्पकालिक यानी बहुत छोटे समय के लिए ये बिहार, मेघालय और मिजोरम के गवर्नर थे केसरीनाथ त्रिपाठी। दोनों की डेथ हो गई। एक बहुत बड़े डॉक्टर थे जिनका नाम था डॉक्टर तहमटन उडवाडिया। इनको फादर ऑफ लेप्रोस्कोपिक सर्जरी कहा जाता है। इनकी डेथ हो गई। बहुत बड़े सर्जन थे। लेप्रोस्कोपिक सर्जरी होती है दूरबीन से सर्जरी करना, जिसमें आप बहुत ज़्यादा पेशेंट को इंजर नहीं करते, लेस इन्वेजिव होती है। तो आजकल तो ज़्यादातर जो सर्जरी होती हैं वो लेप्रोस्कोपी से ही होती हैं। क्लियर? तो डॉक्टर तहमटन उडवाडिया को फादर ऑफ लेप्रोस्कोपिक सर्जरी कहा जाता था। केरल के पहले व्यक्ति जिन्हें अशोक चक्र मिला था, इनका नाम था हवलदार एल बी डेक्रूज। ये हैं एल बी डेक्रूज और इनके पास जो ये आप अवार्ड देख रहे हैं ये है अशोक चक्र। तो केरल के पहले ये व्यक्ति थे, हमारे सोल्जर थे जिन्हें अशोक चक्र मिला था, हवलदार एल बी डेक्रूज, इनका निधन हो गया। एक बहुत ही बड़ी लेखिका थी, इनकी किताबें आज भी स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं, जैसे the dilemma of a ghost इनकी बहुत फेमस किताब है। एक और इनकी किताब बहुत फेमस है जिसका नाम है चेंजेस। ये घाना से थी, इनका नाम है अमा अट्टा अडू। तो ये कहाँ से थी? घाना से, ठीक है, इनकी डेथ हो गई। वेद कुमारी घई संस्कृत की विद्वान थी, जम्मू कश्मीर से, इनकी डेथ हो गई। वेद कुमारी घई संस्कृत के लिए एक अवार्ड भी दिया जाता है के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा, जिसका नाम है वाचस्पति पुरस्कार। और संस्कृत भारत में मट्टूर गांव है कर्नाटक में, वहां पे बोली जाती है। टीना टर्नर, टीना टर्नर जो है इनकी भी डेथ हो गई। इन्हें queen of rock and roll कहा जाता था। और टीना टर्नर जो है वो कहाँ से थी? टीना टर्नर जो है वो अमेरिका से थी। यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ बता देता हूँ क्योंकि संस्कृत की बात हुई है। संस्कृत में एक विद्वान और थे जिनकी डेथ हुई अभी अभी, डॉक्टर मत्तूर नंद कुमार। ये अपने नाम में मत्तूर लगाते थे क्योंकि ये कर्नाटक के मत्तूर गांव से ही थे, लेकिन ये ब्रिटेन में रहते थे और इन्हें ब्रिटेन का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला हुआ था, order of the British Empire, तो वो मिला हुआ था, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट थे। डॉक्टर नंद कुमार की डेथ भी हो गई और ये भी संस्कृत के विद्वान थे, तो इनका नाम भी आप याद रख सकते हैं। महात्मा गांधी के पोते ग्रैंडसन अरुण गांधी की डेथ हो गई। ये भी गांधी जी के सिद्धांतों पे चलते थे, गांधी जी के पोते थे। तो गांधी जी के कौन से बेटे के बेटे थे ये? गांधी जी का बेटा मनीलाल गांधी, उसके बेटे थे अरुण गांधी। और डरबन में रहते थे ये, डरबन में मतलब विदेश में ज़्यादा रहते थे, डरबन में जन्म हुआ था इनका 1934 में। तो अरुण गांधी की डेथ हो गई। अरुण गांधी ने दो किताबें भी लिखी, एक का नाम है लेगेसी ऑफ लव और एक का नाम है the gift of anger. The gift of anger and legacy of love.
मशहूर वैज्ञानिक डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन की डेथ हो गई। ये सी एस I R के वैज्ञानिक थे बहुत बड़े, और सबसे इंपॉर्टेंट इन्होंने केरल की राजधानी त्रिवेंद्रम में एक इंस्टीट्यूट है जिसकी स्थापना करी। तो इंस्टीट्यूट का नाम है Indian Institute of Scientific Heritage, भारतीय वैज्ञानिक धरोहर संस्थान। Indian Institute of Scientific Heritage के फाउंडर थे डॉक्टर एन गोपाल कृष्णन, इनकी डेथ हो गई। डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी, ये बहुत कुछ थे। ये एक फ्रीडम फाइटर भी थे बांग्लादेश में। इन्हें रामोन मैग्सेसे अवार्ड मिला था दुनिया की सेवा करने के लिए। इन्हें गरीबों का डॉक्टर यानी डॉक्टर ऑफ the poor कहा जाता था। ये हेल्थ एक्टिविस्ट भी थे, है ना, और इन्हें बांग्लादेश का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर मिला था। बांग्लादेश में दो अवार्ड हैं जो वहाँ के सर्वोच्च सम्मान है, एक तो है इंडिपेंडेंस अवार्ड और एक को बोलते हैं एकुशे पदक। जैसे भारत में तो एक ही होता है भारत रत्न, बांग्लादेश में दो अवार्ड होते हैं जिन्हें हाईएस्ट बोलते हैं, इंडिपेंडेंस अवार्ड और एकुशे पदक। तो इन्हें इंडिपेंडेंस अवार्ड जो है वो मिला हुआ था डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी। मराठी में एक पद, एक आर्ट होती है फोक आर्ट जिसको बोलते हैं लवणी। तो लवणी सिंगर थी सुलोचना चवन, इनकी डेथ हो गई। इन्हें क्वीन ऑफ लवनी यानी लवनी समृद्धनई कहा जाता था। तो लवनी कहाँ का एक फेमस म्यूजिक जॉनर है? महाराष्ट्र का, ठीक है। तो महाराष्ट्र में एक थिएटर होता है जिसे बोलते हैं तमाशा। तमाशा के अंदर ये म्यूजिक यूज किया जाता है लवणी। तो लवणी की बहुत बड़ी सिंगर थी सुलोचना चवन, इनकी डेथ हो गई। एक ऐसे ही कर्नाटक में काव्य वाचन होता है जिसे गमक बोलते हैं। तो गमक के बहुत बड़े एक्सपोनेंट थे एच आर केशव मूर्ति, इनकी डेथ हो गई। गमक होता क्या है? कर्नाटक में एक तरीका होता है कविताएं सुनाने का, कहानियां सुनाने का, उसको गमक कहा जाता है। तो गमक के विद्वान थे एच आर केशव मूर्ति। ब्राजील के फुटबॉल खिलाड़ी पेले का निधन हो गया, दिसंबर की बात है। इन्हें ब्लैक पर्ल यानी काला मोती बोलते थे। तीन वर्ल्ड कप इन्होंने ब्राजील को जितवाए, 1958, 1962 और 1970। इन्हें एथलीट ऑफ द सेंचुरी का अवार्ड भी मिला था अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के द्वारा। अभी जो पोप हैं हमारे वो हैं पोप फ्रांसिस। जो कैथोलिक चर्च होता है वेटिकन में, उसकी सबसे ऊंचे जो क्लर्जी में होते हैं वो उनको पादरी कहा जाता है। पोप जो सबसे ऊंचे पादरी होते हैं यानी पोप होते हैं। तो पोप फ्रांसिस जो फादर होते हैं, तो पोप फ्रांसिस अभी हैं जो अर्जेंटीना के, इनसे पहले थे Pope Benedict, Pope Benedict the sixteen. इनका असली नाम था जोसेफ रेटजिंगर और ये जर्मनी से थे, तो इनकी डेथ भी हो गई। अपोलो सेवन, देखो सारी दुनिया जानती है कि अपोलो इलेवन में नील आर्मस्ट्रॉन्ग बैठ के गए थे, ये तो आपको पता होगा। कहाँ गए थे नील आर्मस्ट्रॉन्ग? चांद पे गए थे। ये पहले व्यक्ति थे जो मून पे गए थे। लेकिन अपोलो इलेवन से पहले गया था अपोलो सेवन। तो अगर अपोलो सेवन नहीं जाता तो अपोलो इलेवन भी नहीं जा पाता। तो अपोलो सेवन के आखिरी सर्वाइविंग एस्ट्रोनॉट थे जिनका नाम था वॉल्टर कनिंघम, इनकी डेथ हो गई। ये अमेरिका से थे, वॉल्टर कनिंघम।
एक प्रोफेसर हैं रहमान राही, ये मशहूर कवि थे और कश्मीर के पहले व्यक्ति थे जिन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था, तो ध्यान रखिए इनकी डेथ भी अभी अभी हो गई। क्लियर। ज्ञानपीठ अवार्ड जो होता है, ज्ञानपीठ अवार्ड को हम भारत का सबसे बड़ा साहित्य सम्मान बोलते हैं, राइट। सबसे बड़ा साहित्य सम्मान जो होता है तो वो ज्ञानपीठ अवार्ड होता है। और ज्ञानपीठ अवार्ड जो है वो किसे मिला है इस बार? तो ज्ञानपीठ अवार्ड 2023 में अभी 2022 के लिए मिला है दामोदर मोजो को। दामोदर मोजो ये गोवा से हैं और ये कोंकणी भाषा में अपनी कविताएं लिखते हैं, इन्हें मिला है ज्ञानपीठ अवार्ड। अब हम बात करते हैं कॉन्स्टेंटीन द्वितीय की। कॉन्स्टेंटीन द्वितीय ये ग्रीस के आखिरी राजा थे। तो क्योंकि ग्रीस जो है 1974 में रिपब्लिक बन गया था, तो फिर वहाँ राजसत्ता खत्म हो गई थी, फिर चुनाव वगैरह होने लगे थे, तो ये जिंदा थे अभी तक, आखिरी राजा थे ग्रीस के। कॉन्स्टेंटीन टू इनकी डेथ हो गई। एक व्यक्ति थे रोनाल्ड एशर, ये लिंग्विस्ट थे। वैसे तो ये ब्रिटेन के व्यक्ति थे, लेकिन इन्होंने दो भाषाओं को भारत की भाषाओं में बहुत स्टडी किया था, एक तो तमिल और एक मलयालम। दोनों ही द्रविडियन भाषाएं हैं, तो द्रविडियन भाषाओं के भाषा वैज्ञानिक यानी लिंग्विस्ट व्यक्ति थे रोनाल्ड एशर, ब्रिटेन के थे, इनकी डेथ हो गई। हैदराबाद के आखिरी निज़ाम मुकर्रम जहाँ बहादुर जो है उनकी डेथ हो गई, राइट। तो ये ध्यान रखिए, जो आखिरी आखिरी निज़ाम थे हैदराबाद के ये, जिनका नाम था मुकर्रम जाह, तो इनकी डेथ हुई थी जनवरी 2023 में। क्लियर। ये आखिरी निज़ाम थे हैदराबाद के 1967 से 1971 के बीच में। तो ये मीर ओस्मान अली खान का नाम आपने ज़रूर सुना होगा, हैदराबाद के बहुत ही फेमस, बहुत ही बड़े नवाब थे मीर ओस्मान अली खान, उनके पोते थे ये, ठीक है। तो इनकी डेथ हो गई अभी और इनको मक्का मस्जिद में दफनाया गया। एडी दामोदरन, एडी दामोदरन भी सीएसआईआर के वैज्ञानिक थे। ये डायरेक्टर थे एक इंस्टीट्यूट के जिसका नाम है national institute for interdisciplinary science and technology यानी एनआईआईएसटी। ये तिरु तिरुवनंतपुरम में है, तो इनकी डेथ जो है वो हो गई। आसाम भाषा के, आसाम असमिया भाषा बोलते हैं हिंदी में, असमीज लैंग्वेज, इनके कवि थे नीलामणि फूकन, बहुत बड़ी हस्ती थे, इन्हें भी ज्ञानपीठ अवार्ड मिला हुआ था, तो इनकी डेथ भी हो गई। Very very important question. Harjeet Singh Arora, ये हमारी एयरफोर्स के वाइस चीफ थे, इनकी डेथ हो गई। एक खिलाड़ी थे हमारे सबीर अली, इन्होंने 1981 एशियन गेम्स जो हुए थे, एशियन एथलेटिक चैंपियनशिप, उसमें डेकैथलॉन में गोल्ड मेडल जीता था। इन्हें भारत का आयरन मैन कहा जाता था, आयरन मैन ऑफ इंडिया, इनकी डेथ हो गई। And very important Balkrishna Doshi, ये एक बहुत बड़े वास्तुकार थे, आर्किटेक्ट आर्किटेक्ट थे, इन्हें सारे अवार्ड मिले हुए थे। इन्हें आगा खान अवार्ड भी मिला हुआ था, आगा खान अवार्ड वास्तुकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। इन्हें प्रिट्जकर अवार्ड भी मिला हुआ था और ये पहले इंडियन थे जिन्हें रॉयल गोल्ड मेडल मिला। ये रॉयल गोल्ड मेडल जो royal institute of British architect होता है वो देता है, तो 2022 में ही इन्हें मिला था। और इन्होंने बहुत सारी बिल्डिंग बनाई, जैसे फॉर एग्जांपल सेप्ट की जो बिल्डिंग है अहमदाबाद में इंस्टीट्यूट है सेप्ट, यानी centre for environment and planning technology, Mahatma Gandhi labour institute और इंदौर में Aranya low cost housing model भी इन्हीं का आइडिया था। क्लियर? तो बालकृष्ण दोषी जो हैं बहुत बड़ी हस्ती थे। सलीम दुर्रानी एक बहुत बड़े क्रिकेट खिलाड़ी थे। ये एकमात्र क्रिकेट खिलाड़ी थे जो भारत के लिए खेले, लेकिन जिनका जन्म अफगानिस्तान में हुआ था। तो ये ध्यान रखिए, सलीम दुर्रानी की खास बात यह थी कि इनका जन्म अफगानिस्तान में हुआ था। एक बहुत बड़ी कंपनी है इंटेल, इसके को फाउंडर थे गॉर्डन मोर, इनकी डेथ हो गई। इंटेल कंपनी चिप बनाती है, चिप माइक्रो प्रोसेसर वगैरह वो सब बनाती है, तो गॉर्डन मोर की डेथ हो गई। मशहूर कलाकार बी के एस वर्मा और मशहूर भारतीय पेंटर, दोनों ही पेंटर थे, ललिता लाजमी, इनकी डेथ हो गई। ठीक है, ललिता लाजमी गुरुदत्त एक्टर का नाम सुना होगा, उनकी बहन थी, तो ललिता लाजमी की डेथ हो गई। और बी के एस वर्मा, ये भी बहुत बड़े आर्टिस्ट थे, बी के एस वर्मा, इनकी भी डेथ हो गई। तुलसीदास बलराम भारत के बहुत बड़े फुटबॉल खिलाड़ी थे, जो भारत का जो गोल्डन पीरियड कहा जाता है ना फुटबॉल में, सिक्सटीज़ का जो टाइम था, तो तुलसीदास बलराम जो है इनकी डेथ हो गई। और बलिप नारायण भागवत, ये है बलिप नारायण भागवत, ये यक्षगण के सिंगर थे। यक्षगण जो है ये कर्नाटक का एक बहुत फेमस फोक आर्ट है यक्षगण, तो यक्षगण के विद्वान थे बलिप नारायण भागवत, इनकी डेथ हो गई। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट ओबिचुरी। सिर्फ मैंने 10 मिनट के अंदर ही आपको सारे ओबिचुरी जो सबसे इंपॉर्टेंट थे मेरी नज़रों में वो बता दिए, और जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें बताई कि कोई लवणी की आ, सिंगर थी, कोई यक्षगण, कोई संस्कृत के विद्वान, तो ये जो जो भी मुझे लगा कि एक्स्ट्रा इंपॉर्टेंट हो सकता है वो मैंने आपको साथ में बताया। तो इस वीडियो को रिवाइज़ करिए। ये वीडियो इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि आप एक बार देखने के बाद ही 90% चीज़ें याद रख पाएंगे, तो इससे आप एग्जाम में कॉन्फिडेंट होकर जा सकते हैं। मिलते हैं फिर बाकी वीडियोज़ में। Thank you for watching StudyIQ Premium.